बिदेश सरकार ने बद्रवाई दलित बच्ची की रिपोर्ट मुरदवासे सपसांसर डॉक्टर स्टी हसन ने हाथ रसकी दलित बेटी प्रकरण पर पडेश की योगी सरकार को घेरते हुए कहा कि प्रीड बच्ची की सारी रिपोर्ट पड़्वादी गई हैं आज देश और सब कैले सबस्कार इसका इलायज की योगी सरकार के बच्ची ने दम तोड दिया और उसकी मोत की की फास्ट Nie कोड में मामले को ले जाकर सभी आरोपियों को फासी कि सजा होनी चाहिए दरसल सपा सांसद हादरस की दलित बच्ची को शदांजली देत हुए एक केंडिल मार्च में शामिल हुए थे करती गए उस बच्ची को हम इनसाफ नहीं किला पाए हम चीज से इलाई नहीं करा पाए उसका जहां इलाई होना चाहिए था आल इंडिया सी टूपर वहां नहीं बेच पाया है और हमें सबसे अफसोर सुनाग बात यह है कि परिशासन इस केस को दवान की कोशिश करता रहा है महा के पाए पेत 17 इपोर्ट आब यह दे रहे हैं कि उसकी ना तो जबान क्टी और अ ना इसकी हटड़ी तूटी ना इसके साथ बलात कार हुआ तो मिलो कैसे मारे गई क्यों मारे लिए यह सोचने का बुकाम है कम से कम ऐसी वाती हमारे पाए पाना हरु को हमारे शासन को हम लोगों से हम अपनी बात नहीं कह सकते अगर कोई अपनी सच्छाई या बात कहना चाहेगा तो इसको मुक्तरिस तरीफों से परिशान किया जा रहा है और खास वह सी दलीतों के साथ जो नहीं साथी हो रही है जो जुर्म हो रहे हैं हम उनके लिए कंद से कंदा लगा कर पूर कि दो तीन जगा का मालू हुआ है कि रेप हुआ हो उसको फदल कर दिया गया देखिए जब कानून का खौफ सतम हो जाता है तो ऐसी घटनाएं बढ़ जाती है जिस पर देश के अंदर बड़े उच अधिकारी है अगर हस्ता वसूल करने लगे तो कानून के बारे में आप खुदी समझ सकते हैं किस जगा पर आपका यह मानना है कि सरकारे इस तरह के कैसों में रिपोर्टे बदलवा देती है पहले गटना हुआ है जो सरकारे बदलवा देखिए तरह को यखीनी तोर के उपर उस बच्ची का रेप गुआ उसकी हटी तोड़ी गई दबान कखी भी अब क्यों ऐसा बात कही जा रही है कि ऐसा कुछ नहीं हुआ है क्या वह ऐसी जा इस देट शेदना मारी जी दने के खेश्च में कोई ट्रक से तक्राँ यह जी ताहसंसकार को लेकर दी सवाल के ताहसंसकार किस तरह किया गया हर आदमी अपनी रीती रिवाज से अपने प्रवाई देते हैं और उस गरीब की बच्ची को उसकी माँ को हमने देखा है बिलते वे और रोते वे आप लोगों के चैनलों के उपर जो यह कह रही है कि मैं अपनी बच्ची को हमेशा की विदा करना चाहती जी इसकी सूरत देखकर उसको हल्दी लगा कर लेकिन उसका या अधिकार के उस्ची है उनके घरों में उन सब लोगों को प्रैद कर दिया गिया इंसाफ है हम इस दुन्या में रह रहे हैं इक्ती समीस जादी के हिंदूस्तान में हमें कहते को अब शर्म आ रही है कि हमारे लोग जो हमारे बहुकूमते कर रहे हैं वो सम्वेदन हीं हो फास्ट्रेक कोड्रों कदमा चलाकर इन्हें फासी की सदक दी जाए और उन लोगों को भी सदा मिलनी चाहिए जिनों इस केस को छुपाने की और दबाने की कोशित करी चाहें वो को ही भी अधिकारी की नहीं है तागे आइंदा फिर ऐसी कोई बटना करते हो लोगों के दिल जिए डान, समे, समेज बड़तन धने कोईयों के लोग